दोस्तों Axis बैंक की तरफ से अ रेंज ऑफ नए क्रेडिट कार्ड इंट्रोड्यूस किए गए हैं और उसका कारण सिंपल सा ये है क्योंकि Citi Bank को अब Axis बैंक बंद कर रही है और उनके जितने भी Citi Bank के कार्ड होल्डर्स हैं उन सभी को नया एक्सिस का कार्ड इशू कर रही है respective to their Citi credit card. So नमस्कार दोस्तों, एक बार आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है the credit explorer channel पे और आज हम बात करने वाले हैं नए क्रेडिट कार्ड जो Axis बैंक ने इशू करे हैं उनके बारे में। तो कहानी शुरू होती है दोस्तों कुछ साल पहले जब Axis बैंक ने Citi Bank को परचेस कर लिया था, एक्वायर कर लिया था और अब फाइनली जुलाई 15 2024 को कंप्लीटली Citi Bank को डिसॉल्व कर लिया है Axis बैंक ने और अब सारी सर्विसेज Citi Bank की Axis बैंक की तरफ से आती हैं और जितने भी कार्ड्स हैं, जितने भी फीचर्स, जितने भी सेविंग अकाउंट्स हैं, सब कुछ अब आपको Axis बैंक की तरफ से देखने को मिलेगा। तो हमारे पास Citi Bank का CASHBACK Credit Card था और ऑब्वियसली वो कार्ड भी अब बंद हो चुका है और उसकी जगह हमें मिला है एक्सिस का CASHBACK Credit Card और ये बहुत इंटरेस्टिंग क्रेडिट कार्ड है। वैसे तो Axis बैंक के ना CASHBACK क्रेडिट कार्ड्स ऑलरेडी बहुत सारे मार्केट में है और सारे के सारे अच्छे हैं, जैसे एक्सिस एस है, फ्लिपकार्ट Axis Credit Card है, उन सभी में ना अच्छे बेनिफिट्स आपको देखने को मिलते हैं। बट ये कार्ड थोड़ा सा यूनिक है क्योंकि यहाँ पे आपको बेनिफिट्स देखने को मिलते हैं अप टू सेवन परसेंट CASHBACK, जो कि मतलब बहुत इंटरेस्टिंग बन जाता है। आगे चल के इस वीडियो में इसके बारे में कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे। उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूंगा कौन कौन से नए कार्ड इंट्रोड्यूस करे हैं Axis बैंक ने। तो ये एक वेबसाइट है जहां पे Axis बैंक ने रिवॉर्ड कैलकुलेटर इंट्रोड्यूस करा है अपने नए कार्ड्स के लिए। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं सारी लिस्ट ऑफ क्रेडिट कार्ड है, ये सारे के सारे नए क्रेडिट कार्ड है जो Citi Bank के अगेंस्ट आपको मिलने वाले हैं। अगर आप ऑलरेडी Citi Bank का कोई भी कार्ड होल्ड करते हैं तो उसकी जगह आपको ये नया Axis बैंक का कार्ड बहुत ही जल्दी आपके पास आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रेंज ऑफ क्रेडिट कार्ड। तो सबसे पहले आपके पास जो भी कार्ड था ऑलरेडी उसको आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं और उसकी जगह आपको जो नया कार्ड मिलेगा वो यहाँ पे लिस्टेड है। जैसे अगर आपके पास सिटी रिवॉर्ड्स कार्ड था पहले तो अब आपको मिलेगा Axis bank rewards credit card. अगर आपके पास पहले इंडियन ऑयल वाला कार्ड था Citi Bank का तो आपको मिलेगा Indian Oil Axis credit card. वैसे आपके पास जो भी ओल्ड कार्ड था उसके अगेंस्ट आपको कौन सा नया कार्ड मिलने वाला है वो आप यहाँ पे आकर के देख सकते हैं। फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग, यहाँ पे आपको जो भी रिवॉर्ड मिलने वाले हैं वो यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट क्वेरी, तो आपके पास ऑलरेडी अगर Citi Bank पे कुछ रिवॉर्ड्स पेंडिंग है जिनको आपने रिडीम नहीं करा है या फिर कोई CASHBACK है जो अब तक आपने यूज नहीं करा है, तो वो एक्सिस का जो नया कार्ड इशू होगा उसके दो स्टेटमेंट साइकिल के अंदर क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो उसकी आपको टेंशन लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। जो भी रिवॉर्ड है आपका, चाहे वो CASHBACK है या रिवॉर्ड पॉइंट्स है, दोनों के दोनों क्रेडिट कर दिए जाएंगे। तो कई सारे लोगों ने क्वेरी मुझसे पूछा, इसलिए मुझे लगा यहाँ पे हाईलाइट करके आपको बताना चाहिए। अब इन सभी कार्ड में से मुझे सबसे इंटरेस्टिंग लगा Citi Bank का CASHBACK Credit Card. दो कारण है। पहला तो यहाँ पे CASHBACK आपको अप टू सेवन परसेंट देखने को मिलता है। दूसरा कारण ये कि मेरे पास जो ऑलरेडी कार्ड था वो Citi Bank का CASHBACK Credit Card था और उसमें ना आपको कुछ खास बेनिफिट्स देखने को मिलते नहीं थे। तो इस कार्ड पे मुझे थोड़े इंटरेस्टिंग लगे बेनिफिट्स, तो इसके बारे में मैं डिटेल में डिस्कस करना चाहूंगा। बाकी आप चाहें तो इनमें से किसी भी कार्ड पे, जो भी कार्ड आपके पास आने वाला है या जो भी कार्ड आपके पास सिटी का ऑलरेडी है, उसकी डिटेल्स आप यहाँ पे आके देख सकते हैं। वेबसाइट का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट पिन कॉमेंट में जरूर दे दूंगा।
और कोई क्वेरी है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर ही सकते हैं उससे रिलेटेड। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने Citi Bank का CASHBACK Credit Card का ऑफिशियल पेज ओपन कर लिया है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बात करूंगा सिर्फ इसके बेनिफिट्स की, इसकी एलिजिबिलिटी एंड डिटेल्स के बारे में आज हम बात नहीं करेंगे because वो एक दूसरे वीडियो के लिए है। और अगर एप्लीकेशन प्रोसेस का वीडियो होगा तो उसमें कभी यहाँ पे मैंने जिस पर्पज से इस वीडियो को बनाने का सोचा है वो है इसके बेनिफिट्स के बारे में, क्योंकि मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगे। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको अप टू सेवन परसेंट तक का कैशबैक देखने को मिल सकता है मंथली ऑनलाइन स्पेंडिंग पर, जो कि बहुत सही बन जाता है। अब यहाँ पे ना कैपिंग रखी गई है, एक सर्टेन अमाउंट तक आपको सर्टेन कैशबैक देखने को मिलता है। तो सबसे पहले आपको मिलता है टू परसेंट, मतलब two percent basic cashback limit है यहाँ पे, मतलब कोई भी ट्रांजैक्शन करें आप टू परसेंट तक आपको कैशबैक जरूर मिलेगा ही मिलेगा। याद रखिए, यहाँ ध्यान ये रखने की बात है कि आपको rent payment, jewellery transactions, fuel payments हो गए, या फिर आप वॉलेट रिलोड करते हैं तो वहां पे आपको कोई भी कैशबैक देखने को नहीं मिलेगा। डिटेल्स के लिए आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं और इनकी एक पीडीएफ आएगी, उसको डाउनलोड करके वहां पे देख सकते हैं कौन कौन सी कैटेगरीज इंक्लूडेड नहीं है। वैसे मैंने जो चार बेसिक कैटेगरीज बताई वहां पे आपको कोई भी रिवॉर्ड नहीं मिलेगा, तो इस चीज का ध्यान रखिएगा। पर नॉर्मल रिटेल स्पेंडिंग्स पे आपको कैशबैक जरूर देखने को मिलेगा और वो इजीली आपको अच्छे बेनिफिट्स प्रोवाइड कर सकता है। तो two percent cashback for online spends up to five thousand rupees, तो पांच हजार रुपए तक के आपके जो भी क्यूमुलेटिव स्पेंड्स बनते हैं, चाहे वो आपने साथ में करे हो चाहे आप अलग अलग ट्रांजेक्शन में करें, आपको टू परसेंट का कैशबैक मिलेगा। तो अगर आप छह हजार का ट्रांजेक्शन करते हैं फॉर एग्जाम्पल, तो आपको अप टू फाइव थाउजेंड तक के ट्रांजेक्शन पे जो भी अमाउंट है उस पर आपको टू परसेंट तक का कैशबैक मिलेगा और बाकी बचा एक हजार जो है उस पर आपको फाइव परसेंट तक का कैशबैक देखने को मिलेगा। तो आप देख सकते हैं five percent cashback on online spends between five thousand one to forty thousand rupees. तो अगर पांच हजार रुपए से आपकी स्पेंडिंग जाती है, चाहे वो साथ में किसी ट्रांजेक्शन की जा रही हो या फिर आपने अलग अलग ट्रांजेक्शन करे हो उसके हिसाब से जा रहा हो, तो फाइव थाउजेंड के ऊपर जाते ही up to forty thousand rupees तक के ट्रांजेक्शन पर आपको फाइव परसेंट तक का कैशबैक मिलेगा, which is also very interesting. और फोर्टी थाउजेंड वन से ऊपर के जितने भी ट्रांजेक्शन होंगे उस पर आपको सेवन परसेंट तक का कैशबैक मिलेगा। बट सेवन परसेंट तक का जो ये कैशबैक है उस पर कैपिंग रखी गई है और यह है four thousand rupees per month per statement. अभी ये कम नहीं है क्योंकि फोर थाउजेंड रुपीज तक अचीव करने के लिए आपको अच्छी खासी स्पेंडिंग करनी होगी और मुझे उम्मीद है कि हर कोई इतना स्पेंड नहीं करता क्रेडिट कार्ड्स के थ्रू। तो जैसे आप सिक्सटी सेवेंटी थाउजेंड रुपीज तक का मार्क अचीव करेंगे तब तक आपके फोर थाउजेंड रुपीज का कैशबैक कंप्लीट हो चुका होगा। तो ऑब्वियसली अगर आप बहुत ज्यादा स्पेंडिंग करते हैं, लाइक मंथली स्पेंडिंग अगर आपकी एक लाख रुपए तक पहुंच जाती है तो ये बेनिफिट नहीं दे पाएगा आपको क्योंकि लिमिटेड है कैशबैक। यहाँ पे फोर थाउजेंड रुपीज तक की मैक्सिमम कैशबैक आप अर्न कर सकते हैं। बट बट अगर आप पचास साठ हजार रुपए मंथली खर्च करते हैं अपने इस कार्ड के थ्रू तो फिर आपको बहुत अच्छे बेनिफिट्स देखने को मिल जाते हैं। I think अभी मीडियोकर सेगमेंट में कोई भी कार्ड आपको इतना बढ़िया बेनिफिट प्रोवाइड नहीं कर सकता क्योंकि सात percent cashback is not available on any cashback credit card as of now. अगर मैं बात करूं मीडियोकर सेगमेंट की।
और एक कैटेगरी है जहां पे आपको अनलिमिटेड कैशबैक देखने को मिलेगा, that is 0.75% on travel and offline spends. तो आप चाहे जितनी भी ऑफलाइन स्पेंडिंग कीजिए उन सभी पे आपको 0.75% का कैशबैक मिलेगा। और यहाँ पर ना कोई भी कैपिंग नहीं है, आप चाहे यहाँ पे 1 लाख रुपए खर्च कीजिए चाहे 5 लाख रुपए खर्च कीजिए, उसके अकॉर्डिंग आपको जो है बेनिफिट्स मिल जाएंगे। और यूटिलिटी बिल पेमेंट पे आपको 0.5% का कैशबैक मिलेगा, बट इसकी कैपिंग रखी गई अप टू 100 रुपीज, जो कि I think कम है, बट अगर आपके बिल्स इतने हाई नहीं आते हैं तो फिर ये आप 100 रुपीज तक का बेनिफिट्स पे ले सकते हैं। बट रिकमेंडेड ये कि बाकी और कार्ड्स हैं जैसे कि आईसीआईसीआई का Amazon Pay Card, अगर आप अमेजॉन के थ्रू बिल पे करेंगे तो 2% तक का कैशबैक मिलेगा। Free charge Axis credit card, अगर आप बिल्स फ्री चार्ज ऐप के थ्रू पे करेंगे उस कार्ड को यूज करके तो वहां पे आपको 5% तक का कैशबैक मिलेगा। तो वो बेनिफिट्स अलग बन जाते हैं। एंड यहाँ पे डाइनिंग डिलाइट्स का फीचर तो ऑब्वियसली होता ही है Axis Bank के कार्ड्स पे। तो ये कुछ बात है इसके कैशबैक की जो कि मुझे बहुत पसंद आया। पर्सनली अगर मैं बात करूं फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड रुपीज में अगर आप स्पेंडिंग करते हैं मंथली तो I think it is one of the best credit card जिसको कि आप ले सकते हैं for maximum benefit, maximum cashback, क्योंकि चार हजार रुपए तक का कैशबैक प्रोवाइड करना किसी भी कार्ड के लिए अगर आप साठ सत्तर हजार खर्च करते हो तो बहुत मुश्किल है। I don't think किसी कार्ड पे आपको इतने अच्छे कैशबैक देखने को मिलेगा अगर आप सिक्सटी सेवेंटी थाउजेंड स्पेंड करते हैं, बट यहाँ पे आपको बेनिफिट देखने को मिल रहा है। इंपॉर्टेंट चीज है जिसको आप नेग्लेक्ट नहीं कर सकते कि up to five thousand rupees पे भी आपको 2% का कैशबैक मिल रहा है, और 2% कैशबैक आज के टाइम में बहुत रेयर है। अप टू 5000 ट्रांजेक्शन पे बहुत बहुत रेयर है कि कोई भी कार्ड आपको 2% तक का स्ट्रेट कैशबैक प्रोवाइड करे। तो इन चीजों में मुझे ये अच्छा लगा, इंटरेस्टिंग कार्ड लगा। बाकी अदर कार्ड के डिटेल्स एंड रिवॉर्ड्स के लिए आप इस पेज पे आ सकते हैं। दो दोनों ही पेज का मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जरूर जाके चेक कर लीजिएगा आप। और ये रहे बाकी सारे कार्ड जो नए लॉन्च हुए हैं, उन सभी पे आपको जो बेनिफिट्स देखने को मिलते हैं आप इस वेबसाइट पे आके चेक कर सकते हैं। फिर भी कोई क्वेरी रह जाती है तो नीचे कमेंट बॉक्स आपके लिए ओपन है, वहां पे आप कमेंट कीजिए, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि उसका करेक्ट रिप्लाई टाइम पर कर दिया जाए। And that is all, thank you and subscribe.